इस लेसन में आपसे मैं बात करूंगा अबाउट सीबीओ। हम बात करेंगे कि सीबीओ क्या होता है, कैसे काम करता है और आप इसे क्या यूज कर सकते हो। प्लस मैंने जितने भी टेस्ट्स किए हैं उसमें सीबीओ का रिजल्ट मैंने कैसा पाया है। ठीक है, मैंने बहुत पैसे खर्च किए हैं इन टेस्टिंग सीबीओ और मैं आपसे शेयर करूंगा कि रिजल्ट कैसे थे। पहले मैं आपसे बात करता हूं सीबीओ क्या होता है। देखो, अभी तक क्या होता था, या अभी भी एट this moment जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं तो ये प्रेजेंट है चीज कि आप कोई कैंपेन बनाते हो, इसके बारे में मैंने पहले आपसे बात की थी, और इस कैंपेन के अंदर आप बना सकते हो मल्टीपल एड सेट। ठीक है, एड सेट, एक कैंपेन और उस कैंपेन के अंदर मल्टीपल एड सेट, प्लस हर एड सेट के अंदर आप बना सकते हो मल्टीपल एड्स। ठीक है, I hope ये आपको क्लियर है, ये पहले भी डिस्कस कर चुका हूं मैं। एक कैंपेन, उसके अंदर मल्टीपल एड सेट और उसके अंदर मल्टीपल एड्स। पहले क्या होता था कि जब कैंपेन आप बनाते थे, यहां पे आप अपना ऑब्जेक्टिव डिसाइड करते थे और then यहां पे आप अपना बजट डिसाइड करते थे, यहां आप डिसाइड करते थे बजट। ठीक है, अब तो सपोज करो ये एड सेट है और इसका बजट है 2000 और ये एड सेट है और इसका बजट है 3000। तो Facebook करता क्या था, ये पूरे के पूरे 2000 इसी वाले एड सेट पे खर्च करता था, चाहे ये एड सेट अच्छा काम करे या खराब काम करे। अब क्या होता है कि Facebook ने एक नई चीज लॉन्च की जिसे Facebook कहता है सीबीओ, राइट। अब ये सीबीओ क्या होता है, तो सीबीओ का मतलब है कैंपेन बजट ऑप्टिमाइजेशन। मतलब आप नाम से समझ सकते हो कि बजट कहां डिसाइड होगा, कैंपेन लेवल पे। ठीक है, अब सपोज करो ये एक आपने कैंपेन बनाया और इसका बजट आपने रखा 5000। इस कैंपेन के अंदर आपने बनाए बड़े सारे एड सेट और हर एड सेट के अंदर आपने बनाया बड़े सारी एड्स।
ठीक है, हर कैंपेन, हर एड सेट के अंदर आपने क्या बनाए, बड़े सारे एड। अब Facebook क्या करेगा, ये 5000 जो हैं, अब सपोज करो ये वाला जो एड सेट है वो बेटर काम कर रहा है compare to both of these ad set. Then Facebook आपका जो बजट है, मेजॉरिटी बजट कहां खर्च करेगा, इस वाले एड सेट पे, इन पे नहीं करेगा। सिंपल। Facebook का कहना है कि इससे होगा क्या कि आपका जो कैंपेन है, आपके जो पैसे हैं वो सही से खर्च होंगे और फालतू की एड स्पेंडिंग नहीं होगी। ठीक है, ये है पूरा कैंपेन बजट ऑप्टिमाइजेशन। अब सपोज करो आप यहां भी कैपिंग करना चाहते हो कि ठीक है मैं सीबीओ यूज तो कर रहा हूं, मेरे कैंपेन का बजट है 5000, बट मैं नहीं चाहता कि इस वाले एड सेट पे 1000 रुपए से ज्यादा खर्च हो, इस वाले एड सेट पे 500 रुपए से ज्यादा खर्च हो, इस वाले एड सेट पे 3500 रुपए से ज्यादा खर्च हो। तो आप ये काम भी कर सकते हो, आप कैप लगा सकते हो। ठीक है, ये आपके पास ऑप्शन है। अब एक दो जरूरी बातें, अगर आप सीबीओ यूज करना चाहते हो तो मेक श्योर कि आपके पास काफी सारे एडसेट हैं, एटलीस्ट 6 टू 7 एडसेट हैं आपके पास। अगर आप सीबीओ यूज करना चाहते हो, अगर आपको सीबीओ यूज करना है और 2 से 3 एडसेट बनाओगे तो इसका कोई फायदा नहीं है। आपके पास 6 से 7 एडसेट होने चाहिए अगर आप सीबीओ यूज करना चाहते हो। ठीक है, अगर आप बस 1, 2 या 3 एडसेट है तो सीबीओ यूज करने का कोई फायदा नहीं है। ठीक है जी, अब ये सीबीओ एग्जैक्टली कैसे यूज होता है मैं आपको दिखाता हूं अपने Facebook Ads के डैशबोर्ड में। तो सपोज करो मैं कन्वर्जन एड बना रहा हूं और यहां पे मैंने कैंपेन का नाम लिखा, सपोज लिख दिया नाम, और देखो यहां पे ऑप्शन दे रहा है फेसबुक कैंपेन बजट ऑप्टिमाइजेशन, कि क्या आप अपने कैंपेन का बजट ऑप्टिमाइज करना चाहते हो, क्या आप सीबीओ यूज करना चाहते हो। अगर हमने इसे ऑन किया तो देखो Facebook हमसे बजट कहां मांग रहा है, यही मांग रहा है। तो सपोज हमने बजट लिखा 5000, ठीक है। अब एडवांस ऑप्शन आप देखोगे तो इसमें ऑप्शन आ रहा है ना कैंपेन बिड स्ट्रेटेजी। हम बिड स्ट्रेटेजी कल के लेसन में समझेंगे कि बिड स्ट्रेटेजी एग्जैक्टली काम कैसे करती है, कितने कितने टाइप के बिड स्ट्रेटेजी है Facebook के पास। ठीक है, एड शेड्यूलिंग हमने बात कर रखी है, हम एड्स को शेड्यूल कर सकते हैं कि वो कब रन हो। डिलीवरी टाइप सेम थिंग, आप कब एड्स को डिलीवर करना चाहते हो। स्टैंडर्ड आराम से एडें चलेंगी या एक्सिलरेटेड, आप एड्स को जल्दी खत्म कर सकते हो। ठीक है, तो सपोज करो आपने यहाँ पे कैंपेन बजट बनाया। अब ये बजट कहां सेट हुआ है, अब ये बजट सेट हुआ है कैंपेन लेवल पे, not on ad set level. ठीक है, जैसे कि हमने यहाँ पे बात की थी बजट कहां सेट होगा? बजट सेट होगा कैंपेन लेवल पे। क्या यहाँ पे वही हुआ? हाँ बिल्कुल, कैंपेन लेवल पे बजट सेट हुआ। बट हमने बात की थी कि हम एड सेट लेवल पे भी बजट को कंट्रोल कर सकते हैं, तो वो कैसे करोगे? तो सपोज करो आपने किया कंटिन्यू और आप आगे बढ़े। अब आप आए यहाँ पे conversions, sorry give me a moment. देखो यहाँ पे देखो ऑप्शन क्या आ रहा है, add spend limit to this ad set, ठीक है, add spend limit to this ad set. अब इसमें दो ऑप्शन दे रहा है Facebook मेरे को, एक दे रहा है मिनिमम और एक दे रहा है मैक्सिमम। अगर मैं मिनिमम करूं, सपोज कर दिया मैंने सौ, तो मैं Facebook को कह रहा हूं भैया Facebook सौ रुपए कम से कम खर्च करना। बट आप नीचे देख सकते हो Facebook ने लिखा है कि we can't guarantee that this amount will be spent. Facebook ये गारंटी नहीं दे रहा कि मैक्सिमम इतने स्पेंड होंगे, बट असली चीज है ये, मैं यहाँ पे कैप लगा सकता हूं कि भैया Facebook दो सौ रुपए से ज्यादा खर्च मत करना, और ये Facebook करेगा, है ना। तो हमने बात की थी कि हम स्पेंडिंग लिमिट लगा सकते हैं। अब एक चीज देखो आप, अगर मैंने स्पेंडिंग लिमिट इसमें लगा दी तो ये नॉर्मल एड्स हो गया जो हम आज तक बनाए करते थे, जहां पे हम कैपिंग को कंट्रोल करते थे एड सेट लेवल पे, तो ये नॉर्मल एड सेट हो गया। अब इसमें सीबीओ ऐसा कुछ रहा नहीं, ठीक है। तो अगर आपको सीबीओ यूज करना है, तो अगर आप सीबीओ की पावर यूज करना चाहते हो अकॉर्डिंग टू Facebook, तो आप कैपिंग मत लगाओ, ठीक है, बिल्कुल ही सिंपल। अब बात करते हैं कि सीबीओ के रिजल्ट कैसे रहे। देखो मैंने across multiple campaigns CBO test किया है, मैंने सीबीओ और नॉन सीबीओ दोनों कैंपेन रन किए हैं, और जो नॉन सीबीओ कैंपेन है उनकी परफॉर्मेंस सीबीओ वालों से बेटर रही है। जो नॉन सीबीओ वाले कैंपेन्स रहे हैं उनकी परफॉर्मेंस सीबीओ वाले से बेटर रही है। प्लस एक दो इंस्टेंसेस में तो ऐसा हुआ है कि जो सबसे बकवास एडसेट था, जिसकी परफॉर्मेंस सबसे खराब थी, Facebook ने मेजॉरिटी खर्च उसी के ऊपर कर दिया। Facebook ने मेजॉरिटी खर्च उसी पे कर दिया, जबकि Facebook का कहना था कि हम मेजॉरिटी खर्च वहां करेंगे जो एडसेट सबसे बेस्ट है, बट ऐसा हुआ नहीं कई सारे इंस्टेंसेस में मेरे साथ। तो पर्सनली सीबीओ मेरे को उतना पावरफुल लगा नहीं जितना Facebook क्लेम करता है, ठीक है। बट आपको मैं सजेस्ट करूंगा कि एक बार आप टेस्ट करके देखो, बट अभी मैं जितने कैंपेन रन कर रहा हूं उसमें मैं सीबीओ यूज नहीं कर रहा।
राइट। एनीवेज आपने समझा कि सीबीओ क्या होता है, कैसे काम करता है और कैसे आप सीबीओ सेट कर सकते हो अपने कैंपेन पे, ठीक है। So that's it from this video. कल का जो लेसन है उसमें मैं आपसे बात करूंगा अबाउट बिडिंग स्ट्रेटजीज, ठीक है। अबाउट बिडिंग स्ट्रेटजी हम कल के लेसन में बात करेंगे। जो आपने देखा था यहाँ पे ऑप्शन आ रहा था बिड स्ट्रेटजीज, तो ये हम सीखेंगे बिड स्ट्रेटजीज कल के लेसन में, ठीक है जी। Thank you so much for watching this lesson.